तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले स्मैकडाउन की व्यूअरशिप को देखते हैं। तो भाई स्मैकडाउन की व्यूअरशिप पिछले वीक की क्या निकल के सामने आई है, गो होम शो की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे। तो भाई एग्जैक्ट उससे पिछले वाले एपिसोड से डिट्टो सेम व्यूअरशिप मैच खा रही है। इससे पहले के पहले वाले एपिसोड की व्यूअरशिप थी भाई 2.256 मिलियंस, इस वीक जो आई है व्यूअरशिप वो भी है 2.256 मिलियंस। अब एक तो पता नहीं भाई व्यूअरशिप क्यों लेट निकल के सामने आ रही, मुझे समझ नहीं आ रहा। पहले तो भाई आज स्मैकडाउन हुआ, कल सुबह कल शाम व्यूअरशिप आ गई, लेकिन अब पता नहीं भाई तीन चार दिन बाद व्यूअरशिप देते हैं। मंडे नाइट और स्मैकडाउन दोनों के साथ ही सेम चक्कर है। तो प्रोग्रामिंग इनसाइडर के हिसाब से भाई जो स्मैकडाउन हुआ मनी इन the bank से पहले का, उसकी व्यूअरशिप रही 2.256 मिलियंस एंड इससे पहले वाले स्मैकडाउन की भी व्यूअरशिप बिल्कुल सेम थी। इवन डेमोग्राफिक रेटिंग्स भी बिल्कुल सेम 0.66, यानी कि कुछ अंतर ही नहीं आया। ऐसा लगता है कि जो लोग टीवी खोल के देख रहे थे स्मैकडाउन पिछले हफ्ते वो देखते ही रह गए हैं एंड उन्होंने स्मैकडाउन ये गो होम शो वाला भी मिस नहीं करा। तो 2.256 मिलियंस भाई ये कुछ नंबर्स हैं कि आपके हिसाब से सही है, मेरे हिसाब से ठीक है भाई। चलो अच्छी बात है, नीचे नहीं आए नंबर्स, ऊपर नहीं गए तो नीचे भी नहीं आए, ये एक अच्छी बात है, बिल्कुल बैलेंस्ड है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि समर स्लैम के ticket sales को लेके। समर स्लैम हमारा अगला प्रीमियम लाइव इवेंट है एंड यहाँ पे भाई इसके लिए कितने टिकट्स बिक चुके हैं, कितनी सारी क्राउड आपको देखने को मिलने वाली है, ये मैं आपको बता दूं। रेसलटिक्स की अपडेट है, सेटअप कैपेसिटी 54,744 की, यानी कि खचाखच भरा होने वाला स्टेडियम, इतनी एटलीस्ट कैपेसिटी लेके चल रहे हैं। ऑलरेडी भाई इसके लिए 47,156 टिकट्स बिक चुके हैं, यानी कि ऑलरेडी स्टेडियम मान के चलो ऑलमोस्ट जैम पैक्ड हो चुका है। कितने टिकट्स बच रहे हैं तो भाई 7,588, यानी कि साढ़े सात हज़ार टिकट्स बिकने और बाकी हैं। अब अभी भाई पूरा महीना बाकी है, अभी अच्छा खासा टाइम बाकी है। आज हमारे यहाँ 10 तारीख है तो मान के चलो भाई 20 उधर 23-24 दिन और बच रहे हैं अभी समर स्लैम को, तो अभी बहुत टाइम है। 23-24 दिन के अंदर साढ़े सात हज़ार टिकट्स ईजिली बेच देंगे ये लोग। हर हफ्ते जिस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू के शोज निकलते जाएंगे ये टिकट्स भी निकलते जाएंगे साथ में। एंड अगर एंड में 2-3 दिन में 2000 टिकट्स भी बच रहे हैं भाई तो वो भी बिक जाएंगे। हमने देखा भी मनी इन the bank के साथ, आपको अभी याद होगा बिल्कुल latest case, Money in the Bank के लिए अराउंड 1000 टिकट्स बाकी थे एक दिन पहले। उसके बाद मनी इन the bank शुरू होने के सिर्फ 3 घंटे पहले लगभग 70 या 75 टिकट्स बच गए थे। तो इतनी जल्दी टिकट्स एंड में बिक जाते हैं, कुछ ब्लैक में भी बिकते होंगे भाई, ये सब बिजनेस तो होता ही होता है। तो अभी के हिसाब से अवेलेबल टिकट साढ़े सात हज़ार हैं एंड ये सारे के सारे बिकेंगे 100% भाई। एक सोल्ड आउट शो होने वाला है, कोई नहीं रोक सकता एंड खचाखच भरा होने वाला है स्टेडियम। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि एक मैसिव स्टोरी है। ये है MCMG को लेके। MCMG को शायद आप जानते होंगे, Motor City Machine Guns की बात कर रहा हूं मैं। इनकी लास्ट अपडेट I guess मैंने कुछ महीने पहले कवर करी थी, रेसलमेनिया 40 के टाइम पे, उसके अराउंड कवर करी होगी मैंने। Motor City Machine Guns WWE के अंदर अब लगता है आ ही जाएंगे। एक लेजेंडरी टैग टीम है भाई Alex Shelley and Chris Sabin की। अगर आप टीएनए को ओल्ड डेज में देखते होगे या फिर आपने टीएनए का वो रिपीट भी देखा होगा तो आपको पता होगा कि ये टैग टीम कितनी लेजेंडरी है। ऐसा नहीं है कि कोई न्यू कमर है, कोई नए बंदे आ गए, ऐसा वैसा कुछ नहीं है भाई, ये पुराने लोग हैं, लेजेंडरी टैग टीम है। लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर ये अब आ सकते हैं। जी हाँ, इतने टाइम बाद आखिर ऐसा क्या हुआ भाई? तो मैंने आपको उसी टाइम बताया था कि ये फ्री एजेंट्स बनने वाले हैं, वो फ्री एजेंट बन भी गए थे। उसके बाद इंडिपेंडेंट सर्किट पे परफॉर्म कर रहे थे, कंपीट कर रहे थे।
लेकिन अब ऐसा लगता है कि इन्होंने फाइनली अपना डेस्टिनेशन ढूंढ लिया कि कहाँ इनको जाना है। एक पोस्ट करते हैं एलेक्स एली एंड यहाँ पे भाई ये अपने इंडी सर्किट को क्लोज करते हुए दिख रहे हैं इस पोस्ट से, यानी कि कहते हैं कि मैं बहुत थैंकफुल हूँ इंडिपेंडेंट सर्किट पर हमने अभी जितना भी कम्पीट करा। एंड में कहते हैं कि इंडिपेंडेंट जो है ना, ये जो इंडिपेंडेंट रेसलिंग सीन है, ये लाइफ ब्लड है इंडस्ट्री का, यानी कि लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल है, रेसलर्स के लिए जिनके पास कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ये सब वो सब नहीं है। तो ये thanks कहते हैं इंडिपेंडेंट रेसलिंग को। एंड इसके बाद कंफर्म हो चुका है कि अब ये किसी कंपनी में लैंड करने वाले हैं, या तो ऑल एलीट रेसलिंग में, नहीं तो डब्ल्यू डब्ल्यू में। अब डब्ल्यू डब्ल्यू के चांसेस ज़्यादा हैं, वो क्यों है मैं आपको बताता हूँ। यूजुअली क्या होता है ना कि डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ अगर कोई सुपरस्टार साइन करता है तो वो अपनी इंडी बुकिंग्स कैंसिल कर देता है। हमने एरिक रोवन के साथ देखा। एंड अगर कोई ए के साथ साइन करता है तो ए इतना परेशान नहीं करती, because आपको मालूम है कि ए के बहुत सारे रेसलर्स हैं जो कि इंडीज़ में भी जाके कम्पीट करते हैं, अलग अलग जगह पे जाके कम्पीट करते हैं। तो नॉर्मली ये डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ होता है कि आपको इंडी रेसलिंग सीन छोड़ना पड़ता है अगर आपको डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ आना है, वर्क करना है तो। तो हो सकता है ये डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ जा रहे हैं इसीलिए ये इंडी सर्किट छोड़ रहे हैं, लेकिन ये कोई खास ठोस प्रूफ नहीं है। इसके अलावा एक और प्रूफ है हमारे पास, क्या है भाई, तो टोमासो चैम्पा इनकी पिक्चर शेयर करते हैं, आप देख सकते होगे इम्पैक्ट टैग टीम चैंपियंस थे ये, तब की फोटो शेयर करते हैं टोमासो चैम्पा अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे विदाउट एनी कैप्शन, कुछ भी नहीं लिखते हैं। एंड अभी भाई Tommaso Ciampa and Johnny Gargano आपको मालूम है न्यू टैग टीम चैंपियंस बन चुके हैं। एंड अभी ये शेयर कर रहे हैं इम्पैक्ट के former tag team champions Chris Sabin and Alex Shelley Shelley की फोटो, यानी कि MCMG की, Motor City Machine Guns की। अभी के हिसाब से टोमासो चैम्पा टीज करते हैं एक फ्यूचर शोडाउन। तो क्या आपको लगता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर ये लोग आ रहे हैं? मुझे तो बिलीव है भाई, मुझे लगता है because triple H era है तो वो तो नहीं छोड़ना चाहेंगे इन लोगों को, जितनी ये लेजेंडरी टैग टीम है। तो अभी के हिसाब से भाई मेरे अकॉर्डिंग ये लॉक मानो आप। बाकी अभी कोई बहुत ठोस रिपोर्ट निकल के सामने नहीं आई है, वो आएगी तो मैं आपको बताऊंगा, तब शायद हम लोग थोड़ा सा और ज़्यादा रिलाई कर पाएंगे इस चीज़ के ऊपर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी के बारे में। एंड डब्ल्यू डब्ल्यू एक न्यू camera angle introduce करने वाली है। आपको मालूम है कि प्रोडक्शन में काफ़ी चेंजेस हो रहे हैं। camera angle तो भाई ऑब्वियसली बेटर हुआ है काफ़ी ज़्यादा, कैमरा वर्क पे देखोगे तो काफ़ी बेटर हुआ है, लाइट वगैरह में, पायरो वगैरह में थोड़ी कमी आई है, लेकिन कैमरा एंगल्स बहुत सही हो गए। अब कैमरा एंगल से ही लेके भाई इसको लेके एक और नई अपडेट है। camera angle W W एक न्यू इंट्रोड्यूस करने वाली है, क्या है ये, कैसा हो सकता है? तो बताया गया फाइटफुल सिलेक्ट के अंदर कि डब्ल्यू डब्ल्यू एक रेफरी camera angle लाने वाली है। रेफरी camera angle मतलब कि आप रेफरी के पीओवी से मैच को देख पाओगे, रेफरी के पर्सपेक्टिव से। जी हाँ, कह सकते हो आप इसको थर्ड पर्सन पीओवी, आपको शायद उस तरीके से देखने को मिलेगा। अभी आप देखते होगे रिंग के अंदर एक्शन होता है तो रेफरी भी होता है, रेसलर्स भी होते हैं, कम्पीट कर रहे होते हैं, क्राउड भी आपको दिख रही होती है। लेकिन जब ये एंगल इंट्रोड्यूस हो जाएगा एंड जब डब्ल्यू डब्ल्यू इस एंगल से आपको दिखाएगी तो आपको लगेगा कि आप ही रेफरी हो, यानी कि हो सकता है ये रेफरी के शर्ट में या फिर उनके माइक्रोफोन वगैरह में कोई कैमरा फिट करेंगे, नहीं तो और कैसे ही दिखाएंगे। वैसे कैमरा फिट करेंगे उसके बाद आप रेफरी के पीओवी से मैच को देख पाओगे। तो ये बहुत कमाल का रहेगा अगर आप इमेजिन कर सको इस चीज़ को। वीडियो गेम्स अगर आप खेलते होगे एफपीपी मोड में तो शायद आपको बेटर समझ आएगा। थर्ड पर्सन हो आप, लेकिन आपके लिए एफपीपी होगा एक तरीके से, यानी कि फर्स्ट पर्सन पीओवी, मतलब रेफरी तो है थर्ड पर्सन, लेकिन क्योंकि आप रेफरी के हिसाब से देखोगे तो आपको मैच एफपीपी पे देखने को मिलेगा, यानी कि आप ही रेफरी हो। तो अभी के हिसाब से ये एक चीज़ पिच करी गई है। बाकी आप क्या सोचते हो इसके बारे में कमेंट करके बताना।
इंटरेस्टिंग लगा मुझे तो मुझे लगा आपके साथ शेयर करते हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि एक छोटी सी प्रॉब्लम को लेके और कह सकते हैं एक थोड़ी बड़ी प्रॉब्लम को लेके, रॉक एंड रोमन को लेके। भाई इनकी स्टोरी के अंदर अब एक दिक्कत आएगी, पता है क्या दिक्कत ये आएगी कि सोलो सिकोआ ट्राइबल चीफ बन गए। स्टार्टिंग में जब ये न्यू ब्लड लाइन वाली स्टोरी स्टार्ट हुई थी तो हमने सोचा था, हम सब ने यही सोचा था कि रॉक हैं इस नई ब्लड लाइन के पीछे, लेकिन अब जैसे जैसे धीरे धीरे ये स्टोरी अनफोल्ड होते जा रही है, देख के लगता है भाई कि रॉक नहीं है ट्राइबल चीफ, बल्कि सोलो सिकोआ ही ट्राइबल चीफ है। वरना अगर रॉक ट्राइबल चीफ होते तो भाई उला फाला सोलो को नहीं मिलता, सब सोलो को एक्नॉलेज नहीं कर रहे होते हैं। ये अभी तक वही बात बोल रहे होते हैं कि by the orders of tribal chief. इन्होंने स्टार्टिंग में बात कही थी, लेकिन उसके बाद बदल से गए भाई, तो पता नहीं वो एंगल कहाँ गया। लेकिन स्टार्टिंग में यही एंगल था, सबको लगा था कि रॉक आएंगे एंड में एंड खुद को रिवील करेंगे कि मैं लीडर हूँ, एंड ये अभी तक जब तक जो है सोलो सिकोआ, टामा टोंगा या फिर जो भी नए मेंबर्स आएंगे वो उनके ही ऑर्डर्स पे काम करते रहेंगे एंड बार बार इस चीज़ को मेंशन करेंगे कि हम लोग ये ट्राइबल चीफ के ऑर्डर्स पे कर रहे हैं ये वो, तो इससे लोगों को पता रहेगा कि हाँ भाई ट्राइबल चीफ कोई और है। एंड उसके बाद रॉक आएंगे, रोमन से फ्यूड करेंगे, एंड में खुद वो ट्राइबल चीफ बन के आएंगे, इनके लीडर बन के आएंगे न्यू ब्लड लाइन के। लेकिन ये एंगल अब होते हुए नहीं दिख रहा, बिकॉज अगर डब्ल्यू डब्ल्यू अब ये चीज़ करती है तो इसका कोई सेंस ही नहीं बनेगा। अगर रॉक आके बोलते हैं कि मैं ट्राइबल चीफ था, ये मेरी टीम है, तो ये चीज़ अब सेंस ही नहीं बनाएगी भाई। सोलो सिकोआ को एक्नॉलेज कर लिया गया है ट्राइबल चीफ के तौर पे। अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर से वही कोडी रोड्स वाला सीन हो जाएगा जो अभी हमने रेसलमेनिया 40 से पहले देखा कि प्लान्स को फिर से पिवट कर दिया गया, यानी कि रॉक आए, प्लान्स बदल गए, सोलो के जगह ये खुद ट्राइबल चीफ बन गए। तो सोलो वर्सेज रोमन ऐसा नहीं कि कोई बहुत मैसिव मैच है, बहुत मैसिव फ्यूड है, लोग उसके अलावा फॉर श्योर देखना चाहेंगे भाई रॉक वर्सेज रोमन, एंड वो इवेंचुअली होना ही है। लेकिन यहाँ पे ट्राइबल चीफ वाला एंगल जो था वो अब समझ नहीं आ रहा है, यानी कि हम लोग जो श्योर थे कि हम रोमन रॉक की तरफ भाई इस ट्राइबल चीफ वाले एंगल से ही बढ़ेंगे, तो वो अब चीज़ श्योर नहीं दिख रही है। अब अगर कोई आएगा एंगल तो शायद न्यू एंगल आएगा, बिकॉज अगर इसमें अब रॉक को घुसाया जाता है न्यू ब्लड लाइन वाली चीज़ में तो ये चीज़ सेंसिबल ही नहीं लग रही है। क्या सोचता हो आप इसके बारे में कमेंट करके बताना। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए बस यही कुछ न्यूज़ अपडेट्स थी। आई होप्स आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ अपडेट्स जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।